Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So start कर रहे हैं नवोदय विद्यालय एंट्रेंस के क्लास सिक्स के लिए जो एंट्रेंस होता है उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये कह लीजिए कि ये क्वेश्चन थोड़े से डिफ़िकल्ट हैं, इसलिए यहाँ से मैं इनको थोड़ा सा अलग से करा रहा हूँ क्योंकि थोड़े से ये डिफ़िकल्ट क्वेश्चन आप इनको कह सकते हैं। ओके, तो आइए देखते हैं इन क्वेश्चंस में कुछ क्वेश्चन। सबसे पहले मैं आपको लेके आ रहा हूँ ईयर 2007 का क्वेश्चन नंबर 64। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? 64। 64 है कि 65?
Sixty five.
65। देखिए सबसे पहले मैं क्वेश्चन 65 कर रहा हूँ। क्वेश्चन 65 में लिख रहा हूँ, देखिए क्या है। After bought a ceiling fan on rupees 750, मतलब एक सीलिंग फैन है जिसकी कॉस्ट प्राइस जो है आपको कितनी दी गई है, 750 रुपीज़ दी गई है। One sells it with a profit of 18%। एक बंदे ने इस पे जो प्रॉफिट लिया है, प्रॉफिट जो लिया है वो कितना लिया है, 18% लिया है, मतलब यहाँ पे आपको प्रॉफिट परसेंट दिया गया है। फाइंड द सेलिंग प्राइस, आपको सेलिंग प्राइस फाइंड करना है कि व्हाट इज सेलिंग प्राइस। ठीक है, देखिए कैसे काउंट करेंगे सेलिंग प्राइस को। आप जानते हो कि सेलिंग प्राइस इक्वल्स टू होता है cost price plus profit, cost price plus profit, ये वो करता है। यहाँ पे आपको प्रॉफिट नहीं दिया है, आपको प्रॉफिट परसेंट दिया है। तो कॉस्ट प्राइस कितना है, 750, और प्रॉफिट किस पे निकाला जाता है, कॉस्ट प्राइस पे। तो प्रॉफिट कितना होगा, इतने का 18%, तो 750 रुपीज़ का, का मतलब मल्टीप्लाई, और कितने परसेंट, 18%, मतलब 18 अपॉन 100, तो जीरो जीरो क्या हो गया, कैंसिल। अब देखिए ये आपके पास कितना बच चुका है, ये बन चुका है 750 प्लस 75 इंटू एटीन अपॉन टेन। मैं 5 से काटूंगा इसको दो बार, और ये 5 से कितने बार जाएगा, 15 टाइम्स जाएगा। ओके, और ये कितने बार गया, ये टू नाइन जा eighteen. Okay, so how much it will be, 750 plus fifty nine जा one thirty five, one thirty five. So answer 750 plus one thirty five, five, five plus three eight and eight, seven plus one eight. Answer is rupees eight eighty five rupees. How much it is, eight eighty five rupees. Option में मैच करेंगे, देखिए 885 है, बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर 2 यानी कि बी इसका करेक्ट ऑप्शन है। ओके, तो बच्चे क्या गलती करते हैं, बच्चे गलती ये करते हैं कि सीधे कॉस्ट प्राइस में लिखते हैं 750 और प्रॉफिट जोड़ देते हैं सीधे 18। याद रखना ये 18% है और परसेंट किसी गिवन वैल्यू का निकलता है, तो किसका 18% निकलेगा, 750 का 18%, मतलब 18 अपॉन 100। ठीक है ना। सो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा, तो इसको जल्दी से नोट कर लीजिए। चलिए गाइस देखिए अगला जो क्वेश्चन है हमारा, वो जो क्वेश्चन है हमारा 2007 का है क्वेश्चन, और 2007 में ये क्वेश्चन नंबर 70 है और ये ग्राफ चार्ट का क्वेश्चन है। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ ये चार्ट क्या है। चार्ट में इधर इस एक्सिस में दिए हैं नंबर ऑफ स्टूडेंट, यहाँ पे क्या है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स,
Student.
ये नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दिए गए हैं और इस एक्सेस में आपके पास दिए गए हैं इनके सब्जेक्ट दिए गए हैं, यहाँ पे सब्जेक्ट दिए गए हैं। तो सबसे पहले इस ग्राफ को समझना पड़ेगा, फिर मैं क्वेश्चन लिखता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो ग्राफ है 10-10 के स्केल में बना हुआ है, मतलब पहला स्लॉट आपको मिला है 10, अगला स्लॉट मिला आपको 20, फिर अगला स्लॉट मिला आपको 30, फिर अगला स्लॉट मिला आपको 40, बस 40 लास्ट है यहाँ पे।
Forty forty last.
और देखिए जो फर्स्ट संस्कृत में है, संस्कृत पहला सब्जेक्ट है, यहाँ पे लिखा है संस्कृत। तो संस्कृत में बच्चों के नंबर ऑफ स्टूडेंट दिए गए हैं 20, तो संस्कृत में ये 20 तक गया हुआ है ग्राफ, ठीक है। दूसरा सब्जेक्ट है मैथ्स, तो मैथ्स में जो हाइट दी गई है वो बिल्कुल 40 और 30 के एग्जैक्टली बीच में दी गई है, तो वो 35 काउंट होगी। तो ये मैंने मैथ्स की ग्राफ बना दिया है, इसको बार ग्राफ बोलते हैं, बार यानी कि डंडे, है ना। तो ये मैथ्स की हाइट है। तो ऑब्वियसली समझ में आ जाएगा कि संस्कृत के जो स्टूडेंट हैं वो कितने हैं भाई साहब, 20। मैथ्स के कितने हैं बोलिए, फोर्टी, सॉरी 35, क्योंकि 30 और 40 के बीच में है, तो ये हो गया कितने, 35। नेक्स्ट आपके हैं साइंस के स्टूडेंट, वो 30 और 20 के बीच में है, बिल्कुल बीच में, तो बताइए वो कितने होंगे, बिल्कुल सही, ये होंगे 25, बिकॉज 30 और 20 के बीच में है।
Twenty five.
तो स-, किसके सब सब्जेक्ट, कौन से सब्जेक्ट की बात कर रहा था मैं, साइंस के। साइंस के स्टूडेंट हैं कितने, 25। देन इसके बाद इंग्लिश के 20 और 10 के बिल्कुल बीच में 15, बिल्कुल सही। तो 20 और 10 के बिल्कुल बीच में है इंग्लिश के स्टूडेंट। ये देखिए, तो इंग्लिश के स्टूडेंट यहाँ पे लिखते जाइए, इंग्लिश के स्टूडेंट कितने हो गए भाई साहब, 15 हो गए। ओके, 10 और 20 के बीच में। लास्ट है सोशल साइंस के, बिल्कुल 30 पे मिला रहा है, ग्राफ दे रखा है ये। तो सोशल साइंस के स्टूडेंट ये दे रखे हैं एसएसटी के, एसएसटी, ठीक है ना। ये लाइन जो है ये ग्राफ का पार्ट नहीं होती है, ये आपको खुद स्टडी करना पड़ता है ना, देखना पड़ता है। कभी-कभी दी भी जा सकती है या ना भी दी है तो आपको खुद देखना पड़ता है। तो एसएसटी के स्टूडेंट कितने हैं, 30। तो इसमें चमत्कार क्या था, इसमें जो बीच वाली वैल्यू थी वो आपको ऑटोमेटिकली पहचाननी थी। जैसे एक ये वैल्यू है, एक ये वैल्यू है, एक ये वैल्यू है, ये थोड़ी सी यहाँ पे मेहनत लगी। अब क्या कह रहा है देखिए, क्वेश्चन यहाँ शुरू हो रहा है। क्वेश्चन मैं पढ़ रहा हूँ, ये ग्राफ दिया है क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन का पार्ट है ग्राफ, और क्वेश्चन कह रहा है in different subject the number of passed student in a class of 40 student, है ना। Total number of pass student in a class of 40 student, 40 बच्चों की क्लास है और डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट में ये पास होने वाले बच्चे ये हैं। To study the graph say that What percent of student in English has passed, कह रहा कि बताइए इस ग्राफ को देख करके कि इंग्लिश में कितने बच्चे पास हुए हैं। मतलब आपको पासिंग परसेंटेज निकालना है किसका, इंग्लिश का। तो मैंने बताया था बहुत ही सिंपल, किसी का परसेंटेज निकालना। टोटल स्टूडेंट नीचे कितने बताइए, 40, और इंग्लिश में पास होने वाले कितने भाई साहब, 15।
हम्म।
मतलब ये सब कैलकुलेशन किसी काम की नहीं। यदि हमने क्वेश्चन को पहले पढ़ लिया होता तो हम सीधे इंग्लिश पे अटैक करते और इंग्लिश के कॉरस्पॉन्डिंग हम वैल्यू देखते हैं। बताइए कितना है, 15। तो टोटल बच्चे 40, पास होने वाले कितने, 15, और परसेंटेज के लिए कितने का मल्टीप्लाई करते हैं, 100 का। 0 से 0 क्या हो गया, कैंसिल, ठीक है ना।
टेन
तो 15 बचा यहाँ पे, यहाँ पे 4 बचा, यहाँ पे 10 बचा। अब देखिए मैं काटता हूँ, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, ठीक है ना।
टेन
तो अपने पास कितना आ गया, और परसेंटेज लगाना ना भूलिए। तो 15 फाइव जा seventy five by two percent, seventy five को 2 से डिवाइड कर दीजिए, देखिए कितना आएगा, thirty seven point five, thirty seven point five percent, क्योंकि 37 का डबल 74 होता है, तो पॉइंट फाइव ले लोगे तो कितना आ जाएगा, 37.5 का डबल 75 हो जाएगा। तो आंसर हो गया 37.5%, ऑप्शन नंबर 2, यानी कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, टिक लगा ले सकते हैं, है ना। सो ये हो गया, ये भी डन हो गया। जिस क्वेश्चन में, जिस जो क्वेश्चन डन हो जाता है, मेरी आदत है उसमें मैं क्या लिखता हूँ, 1, तो आप लोग भी लिख दीजिए इस पर 1, है ना। डन यानी कि 1, नहीं बना तो 0, ठीक है, क्लियर हो गया। देखिए बच्चों, कभी भी किसी कोई बुक ले रहे हैं ना आप लोग, तो उसमें कभी भी किसी बुक के आंसर शीट में आंसर टिक मत करिए। वो इसलिए नहीं टिक करिए क्योंकि जब आप दोबारा उस क्वेश्चन को करेंगे ना तो आपको वही कंफ्यूज करेगा और उससे आप फिर मतलब आपको आंसर ही दिख जाएगा, तो आपको मज़ा नहीं आएगा। इसलिए कभी भी किसी क्वेश्चन है, क्वेश्चन पे आप यहाँ पे 1 लगाइए या 0 लगाइए, नहीं बना है तो ये नहीं कि उसके 4 ऑप्शन दिए हैं ए बी सी डी, तो आप वहीं पर टिक कर देंगे, क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो वही आपको परेशान करेगा। डन। चलिए तो नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन है, एल्जेब्रा का यूज इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 79 है आपके एग्जाम 2007 के पेपर का 79 क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है मैं आपको बता रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है the product of the three numbers is 7980। कह रहा है कि जो प्रोडक्ट है 3 नंबर्स का, है ना। तो क्वेश्चन को मैं लिख देता हूँ, product of 3 numbers is equal to 7980। भाई 3 नंबर का प्रोडक्ट 7980 है, and the pro and in which the product of the 2 number is 228, और उनमें से 2 नंबर का product, product of 2 numbers equals to two twenty eight. कह रहा है then what is the third number, तो आपसे बोला गया है कि थर्ड नंबर क्या होगा। चलिए तो करते हैं इसको सॉल्व। कैसे करेंगे, देखिए तीनों नंबर आपको पता नहीं है तो आप तीन नंबर को मान लीजिए क्या, एक्स वाई जेड। पहला नंबर माना एक्स, दूसरा नंबर माना वाई और तीसरा नंबर माना जेड। तो तीनों नंबरों का प्रोडक्ट आपको कितना दिया है, सेवन नाइन एट ज़ीरो। ये तीन नंबर का प्रोडक्ट है। ओके, तो आप इसे लिख सकते हैं एक्स वाई जेड का प्रोडक्ट कैसे लिखा जाएगा मैथ्स में, X into Y into Z. Directly बोलेंगे X Y Z equals to seven nine eight zero, seven nine eight zero. अगला क्या कह रहा है, product of the two number, दो नंबर का प्रोडक्ट। तो दो नंबर आपके कौन कौन से हैं, एक्स एंड वाई, या बाद वाले भी ले सकते हैं बट जनरली हम लोग शुरू वाले लेते हैं। तो मैं क्या लिखूंगा कि x into Y is equals to two twenty eight. तो दो नंबर जो हमारे एक्स और वाई, उसका प्रोडक्ट कितना है, टू ट्वेंटी Eight.
Eight.
Okay, आपको थर्ड नंबर फाइंड करना है भाई, सो सिंपल, डिवाइड कर दो, अपने आप दौड़ा दौड़ा आएगा थर्ड नंबर। देखिए एक्स से एक्स क्या हो गया, वाई से वाई क्या हो गया, कैंसिल।
Cancel. Cancel.
अब सेवन नाइन एट ज़ीरो में टू ट्वेंटी एट जितने बार जाएगा वही आपका आंसर होगा। तो सेवन नाइन एट ज़ीरो में आप टू ट्वेंटी एट का डिवाइड करिए, तो आप चाहें तो इसको कैंसिल भी कर करके छोटा कर सकते हैं टू टू से, और यदि आप ऐसा डिवाइड करेंगे तो आपके पास आंसर में जो आएगा वो जेड ही आएगा। क्या आएगा आंसर में, जेड, क्योंकि जेड बचा हुआ है। चलिए तो मैं टू से काटता हूँ, टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, यहाँ पे टू थ्री जा सिक्स, वन बच गया, टू नाइन जा एटीन, वन बच गया, फिर टू नाइन जा एटीन एंड ये जीरो, फिर उसको मैं काटूंगा टू फाइव जा टेन, ओके, एंड टू सेवन जा फोर्टीन, ठीक है ना। और यहाँ पे मैं काटता हूँ तो टू वन जा टू और वन नाइन, तो टू नाइन जा एटीन और फिर टू नाइन जा एटीन, ओके, एंड टू फाइव जा ten. So one nine nine five divided by fifty seven. अब तो कोई रास्ता नहीं है, अब आपको तो डिवाइड ही करना पड़ेगा। सो वन नाइन नाइन फाइव है ना, one thousand nineteen hundred ninety five में फिफ्टी सेवन का डिवाइड करिए तो फिफ्टी सेवन फोर जा तो नहीं जाएगा, फिफ्टी सेवन थ्री जा, fifty seven into three, three seven जा ट्वेंटी वन, कैरी आई टू, थ्री फाइव जा fifteen plus six seventeen, one seventy one. तो भाई थ्री बार में कितना गया, वन सेवेंटी वन। ओके, यहाँ पर कितना आ गया देखिए, एट आ चुका है, नाइन में से वन गया एट, यहाँ पे टू आ चुका है और कुछ भी नहीं यहाँ पे, और यहाँ पे कितना फाइव। ओके, अब मैं एक काम करता हूँ, मैं फाइव टाइम्स करता हूँ क्योंकि फिफ्टी सेवन इंटू फाइव टाइम्स मेरे को लग रहा है, fifty seven into five, five seven जा थर्टी फाइव, ओके, फाइव कैरी आ गई थ्री, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव प्लस थ्री कितना, how much, Two eighty five.
Twenty.
So यहाँ पे गया कितने बार, फाइव टाइम्स टू एट्टी फाइव, तो कैंसिल हो गया। तो करेक्ट आंसर कितना आया आपने डिवाइड करने पर, डिवाइड करने पर हमारा जो पूरा कैंसिल हो गया है, आंसर कितना आया मेरे पास, थर्टी फाइव। सो आंसर कितना होगा इसका, थर्टी फाइव। डन, क्लियर है सभी बच्चों को? सो इसका राइट आंसर होगा थर्टी फाइव। चलिए अब इसको नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे।
ओके, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन पेपर नंबर 2008 का है। 2008 का क्वेश्चन नंबर 63 देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर 63 मैं आपके सामने रीड कर रहा हूँ। देखिए क्वेश्चन नंबर 63 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 63 का कहना है, out of total 250 marks a student got 30 marks and failed by 25 marks, the marks necessary to passing. देखिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। 250 मार्क्स का एक पेपर हुआ है आउट ऑफ 250 मार्क्स। एक बच्चा जो है इसके 30% मार्क्स उसने गेन करे हैं। एक बच्चे ने कितने मार्क्स गेन करे हैं? 30% मार्क्स। उसके बाद भी वो 25 मार्क्स से फेल हो गया है। मतलब पासिंग मार्क्स कितने होंगे? तो बहुत ही सिंपल है भाई, 35% में अगर आप 25 मार्क्स जोड़ दो तो वो पास हो जाएगा। क्यों? क्योंकि 35% मार्क्स, 30% मार्क्स लाने के बाद वो 25 मार्क्स से फेल हो रहा था। तो 30% पहले निकाल लो और उसमें कितने मार्क्स जोड़ दो, 25, तो वो पास हो जाएगा। तो हमको केवल इसके पासिंग मार्क्स निकालने हैं। सीन क्या है, बच्चे ने 200 मार्क्स, टू, 250 मार्क्स का पेपर दिया है और उस बच्चे ने कितने मार्क्स ऑब्टेंड करे हैं, 30% मार्क्स ऑब्टेंड करे हैं। और 30% मार्क्स ऑब्टेंड करने के बाद भी वो 25 मार्क्स से फेल हो गया। तो यदि उसको पास करना है तो उसे कितने मार्क्स और लाने पड़ेंगे, इसके बाद 25 मार्क्स और लाने पड़ेंगे। तो कह रहा पासिंग मार्क्स बताओ। तो आ जाइए देखिए हम देखते हैं पासिंग मार्क्स कितने होंगे। तो पासिंग मार्क्स कितने होंगे, देखिए सबसे पहले हम निकालते हैं टोटल मार्क्स 250 का 30%, तो 250 इंटू थर्टी अपॉन hundred, दो ज़ीरो, ये दोनों ज़ीरो क्या हो गया कैंसिल, तो 75 मार्क्स आ गए हैं।
Hundred
ये 250 का 35, 30% है, बट पासिंग इतनी नहीं है, इतने पे वो 25 मार्क्स से फेल हो रहा है। तो हमें इसमें कितना ऐड करना पड़ेगा, प्लस 25, तब वो जाके पास होगा।
twenty
तो 75 प्लस 25, आंसर कितने मार्क्स, 100 मार्क्स, ठीक है ना।
hundred
सो इसका करेक्ट आंसर होगा 100 मार्क्स। अब आप इसमें ये दिमाग ना लगाएं कि 250 में तो सर वो इतने में पास होना चाहिए, उतने में पास होना चाहिए। ये पेपर वालों की खुद की स्कीम है कि पासिंग होने के लिए उसको जो है 30% से कितने मार्क्स ज़्यादा, 25 मार्क्स ज़्यादा। तो 30% मैंने निकाला 75 हुआ और उसमें 25 ऐड कर दिया तो कितना हो गया, 100 मार्क्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, अगला क्वेश्चन आपको बताते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 73 जो आपके एग्जाम 2008 में आया है। इसमें आपसे पूछा गया है मीन प्रपोर्शन।
प्रोपोर्शन। तो मीन प्रोपोर्शन को आप लोग याद कर लीजिए, क्या होता है मीन प्रोपोर्शन। देखिए जैसे आपके पास में दो नंबर हैं ए और बी, और कह रहा है कि इनका मीन प्रोपोर्शन फाइंड करो। ए और बी क्या है, दो नंबर, आपको इनका मीन प्रोपोर्शन फाइंड करना है। तो कैसे करेंगे आप इसके लिए, मीन प्रोपोर्शन के लिए आप लिखिए A ratio X, A ratio X equal to X ratio B, ये आपको करना पड़ता है।
X
मतलब आपको कुल मिला के क्या करना पड़ता है, ए और बी के बीच में आपको एक्स को एंट्री करवानी पड़ती है। किसकी एंट्री करवानी पड़ती है, एक्स।
X
अब देखिए ये क्या बनेगा, अब एक्स आपको इसको भी देना है और साथ में इसको भी देना है, तो इसको हम इस तरीके से लिखते हैं A ratio X equal to X ratio B.
B
तो अब देखिए, हाँ इसको कैसे बनाएंगे, देखिए A upon X equal to X upon B, क्योंकि ये अपॉन में नीचे जाएगा और ये इसके अपॉन में बी आएगा। तो याद रखिएगा, यदि आप डायरेक्टली भी याद कर रहे हैं मीन प्रोपोर्शन में, कोई बोलेगा ए और बी का मीन प्रोपोर्शन, तो डायरेक्टली याद रखिएगा, पहले आप एक्स के नीचे, ए के नीचे एक्स देंगे, फिर एक्स के नीचे बी देंगे, है ना।
हाँ।
हाँ, तो अब हम क्वेश्चन में आते हैं अपने, जो हमें क्वेश्चन पूछा गया है। तो क्वेश्चन हमसे यहाँ पे पूछा गया क्वेश्चन नंबर 73 जो है, क्वेश्चन नंबर 73 हमसे कह रहा है the find the mean proportion of 9 and 16। मतलब जो हमारे नंबर हैं वो कौन है, 9 और 16, इनके बीच में हमने क्या दे दिया, एक्स दे दिया। सो क्या रूल बनेगा, 9 upon X equal to X upon 16, ठीक है।
Equal to X upon sixteen.
चलिए क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 9 मल्टीप्लाई बाई 16 और यहाँ पे x मल्टीप्लाई बाई एक्स।
Sixteen sixteen
तो x इंटू एक्स कितना होता है जानते होंगे आप, क्या होता है x into x, x square equal to nine into sixteen कितना होता है, 144।
X square one forty four
So x square equal to 144, so x equal to square root of 144, और 144 किसका स्क्वायर होता है, 12 का।
twelve का
तो इसका करेक्ट आंसर आएगा x इक्वल टू 12, और इसका मीन प्रोपोर्शन जो होगा वो 12 होगा। तो इसमें आप टिक लगाइए, the mean proportion of these number will be 12।
ट्वेल्व
तो बहुत ही सिंपल है मीन प्रोपोर्शन, जो गायब है उसको बीच में रख दो मीन प्रोपोर्शन और दोनों में बांट दो, this upon this equal to this upon this. Okay done. चलिए देखिए गाइज अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा पेज नंबर, सॉरी पेज नंबर नहीं, क्वेश्चन नंबर 67। तो पहले मैं आपको क्वेश्चन नंबर 67 डिस्कस करता हूँ। क्वेश्चन नंबर 67 है क्या, ये ऑरेंज कलर से जो मैं लिखता हूँ ये क्वेश्चन होता है। तो क्वेश्चन है 67, अ पर्सन बाई 60 ऑरेंजेस। तो एक पर्सन ने 60 ऑरेंजेस खरीदे हैं। 60 ऑरेंजेस, 60 ऑरेंजेस मतलब कितने डजन हो गए, 5 डजन।
हम्म, हाँ।
ओके, हाँ, 5 डजन ऑरेंजेस खरीदे हैं और बंदे ने कितने रेट से खरीदे हैं, at a rate of 21 पर डजन। मतलब इसने जो कॉस्ट इसको खरीदा है ये रुपीस 21 पर डजन के हिसाब से इसने खरीदा है।
पर
ओके, बहुत बढ़िया।
हम्म।
और 21 रुपीस पर डजन के हिसाब से खरीदने के बाद ही sells them at a rate of 24 rupees per dozen. वाह भाई साहब, 24 रुपीस पर डजन के हिसाब से इसने बेच दिए।
कितने हिसाब से बेचे?
Twenty one twenty four
twenty four rupees पर डजन। चलिए अब ध्यान से देखिए, एक डजन ये इक्कीस रुपए में खरीदता है और बेचता कितने में है? चौबीस रुपए में है। तो इसको एक डजन में कितने का फायदा होता है? तीन रुपए का, क्योंकि इक्कीस से चौबीस ही तीन रुपए बढ़ा के बेचता है।
तीन रुपये
बोलिए हाँ है ना?
हाँ।
तो मतलब वन डजन में कितना प्रॉफिट कमाता है? अब total कितना बेचा इसने?
Three three rupees
फाइव dozen, तो three rupees multiply by five equals to answer कितने रुपीज़?
five five into three fifteen fifteen का profit
फिफ्टीन rupees. मतलब इसको फिफ्टीन rupees का प्रॉफिट मिलेगा। तो करेक्ट आंसर इसका होगा option number B, fifteen rupees. Done. Okay guys, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। ओके, क्वेश्चन सैंपल पेपर 2005 का क्वेश्चन नंबर है ये क्वेश्चन नंबर 72। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर 72, क्या कह रहा है क्वेश्चन, मैं पढ़ देता हूँ। A soap cake measure 7 centimeter length, 5 centimeter in breadth and 2.5 centimeter in height. एक सोप केक है, जैसे लाइफ बॉय साबुन आता है उसको सोप केक कह सकते हो आपके पास। तो ये एक सोप केक है, इसकी लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट दी गई है। इस डायग्राम में देखिए इस सोप केक की लेंथ, ये जो पार्ट है इसे लेंथ समझ लो आप, है ना, आगे और पीछे लेंथ होती है, ये भी जानते भी होंगे आप यदि आपने पढ़ा है सॉलिड्स वगैरह। तो सेवन सेंटीमीटर इसकी लेंथ है, तो एल इक्वल टू कितने centimetre?
seven sir
Seven centimetre in length, five centimetre in breadth. इसकी जो ब्रेड्थ है ये येलो कलर में दिख रही है, ये ब्रेड्थ है इसकी चौड़ाई। ओके, तो B equal to five centimetre. Okay, and इसकी जो हाइट है, है ना, इसकी जो हाइट दी गई है, height दी गई टू पॉइंट फाइव।
two point five sir
ये देखिए साबुन जितना ऊंचा होता है, है ना, तो वो होती है, तो इसकी हाइट दी गई कितनी? टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। ये लेंथ ब्रेड्थ इसकी हाइट दे दी गई है, ठीक है ना। अब मैं इसका सबसे पहले वॉल्यूम निकालता हूँ। क्या निकालता हूँ?
volume
volume की सोप टोटल कितना वॉल्यूम है, इसके अंदर कितना मटेरियल, बिल्कुल सही।
length into breadth into height
तो इसका मैं वॉल्यूम निकालता हूँ, तो volume equal to L into B into H, length into breadth into height. तो seven centimetre into five centimetre into two point five centimetre.
seven into two point five thirty five into two point
अब देखिए इसको थोड़ा सा सही करिए, यहाँ से काट दीजिए तो कितना हो गया ये टेन, five से काटिए कितने बार हो गया ये दो बार।
ten ten
ओके, तो अब देखिए ऊपर कितना आ गया सेवन इंटू ट्वेंटी फाइव और नीचे कितना बच गया है to.
two
तो don't worry, कोई बात नहीं है, है ना, सेवन इंटू ट्वेंटी फाइव और यहाँ पे कितना हो चुका है टू। क्लियर। तो देखिए ट्वेंटी फाइव सेवन जा कितना होता है, ट्वेंटी फाइव सेवन जा, ट्वेंटी फाइव सेवन जा बोलिए कितना होता है one seventy, बिल्कुल सही, one seventy five upon two.
one seventy five upon two
और वन सेवेंटी फाइव को आप टू से डिवाइड कर दीजिए, वन सेवेंटी फाइव को आप टू से डिवाइड कर दीजिए, है ना,
eight.
तो 175 divide by two, two eight जा सिक्सटीन, ओके, यहाँ पे बचा वन, टू सेवन जा फोर्टीन, फिर यहाँ पे वन बचा, डेसिमल आएगा जीरो लग जाएगा, two, eighty seven point five, eighty seven point five centimetre cubic ये आया है वॉल्यूम।
Sixteen one five two eight sixteen one five सेवन जा eighty seven point
ये सोप के अंदर का वॉल्यूम आया है, ये सोप है जितने का। अब देखिए क्या कह रहा है, अब आगे समझो, आगे की कहानी बड़ी मज़ेदार है, उसको समझो। आगे की कहानी क्या है। How many soap cakes can be placed in a cardboard box. कह रहा है कि इस एक कार्डबोर्ड बॉक्स है, कार्डबोर्ड बॉक्स यानी कि एक बड़ा सा कार्टून है, एक बड़ा सा कार्टून है, है ना, इस तरीके का कार्टून है, देखो ये, ठीक है, ये कार्डबोर्ड बॉक्स है।
कार्टून।
कह रहा है इसके अंदर आप कितने सोप रख सकते हो, इसके अंदर आप कितने सोप रख सकते हो। तो भाई हम क्या करते हैं, हम इस पूरे कार्डबोर्ड का बॉक्स का वॉल्यूम निकाल लेते हैं और पूरे इसके वॉल्यूम में छोटे वाले वॉल्यूम का क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे।
हाँ। डिवाइड
तो कार्डबोर्ड बॉक्स की जो लेंथ ब्रेड्थ हाइट दी है मैं पहले वो लिख देता हूँ। इसकी जो लेंथ दी है कार्डबोर्ड की वो दी गई है, लेंथ दी गई है कितनी, कार्डबोर्ड बॉक्स की लेंथ दी गई है 56 सेंटीमीटर,
फिफ्टी सिक्स फोर्टी ब्रेड्थ है।
ब्रेड्थ इसकी दी गई कितनी 40 सेंटीमीटर, और हाइट कितनी दी गई 25 सेंटीमीटर।
फोर्टी और हाइट ट्वेंटी फाइव सी है।
तो मैं इसका वॉल्यूम निकालता हूँ, बड़ा वाला वॉल्यूम का वो we big ले लेता हूँ इसको, और ऊपर वाले को ले लेता हूँ we small. तो V big equal to 56 into forty into twenty five है ना। हम लोग को करना क्या है, बड़े वाले में छोटे वाले को डिवाइड करना है। तो यार इतनी मेहनत करने की जरूरत ही नहीं थी, सीधे हम निकालते हैं V big upon V small, ठीक है ना। तो we big अपने पास कितना है 56 इंटू फोर्टी इंटू ट्वेंटी फाइव, और स्मॉल का आ चुका कितना 87.5, कितना आ चुका है 87.5।
एट्टी सेवन पॉइंट
ध्यान से देखिएगा 87.5 है ना, 87.5, ठीक है। तो आप इसको अब सॉल्व कर सकते हैं और आपके पास आंसर आ जाएगा। यदि आप देखिए इसको सॉल्व कैसे करूंगा मैं, आप देखना चाहते हैं तो इसको इंटरेस्टेड है यदि सॉल्व करने का, तो मैं कहूँगा कि आप इसको 87.5 को जो इतनी मेहनत करके निकाले हो वो भी सीधे डायरेक्टली रख दो, seven into five into two point five. शुरू में आपने जो मल्टीप्लाई किया था तब ना आया था 87.5, आपको उसकी ज़रूरत ही नहीं है 87.5, सीधे रख दो। तो कितना 87.5 क्या है, seven into five into two point five. देखिए मैं यहाँ पे रख देता हूँ seven into five into two point five, ठीक है ना, यहाँ पे रख दे। देखिए seven into five into two point five, इतनी मेहनत नहीं करनी है।
हाँ
देख रहा हूँ मजे की दी, यहाँ से ये जाएगा उधर क्या बन जाएगा 10 बन जाएगा। लियो मजे आ गए, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ओके, फाइव एट जा फोर्टी एंड सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स। लियो भाई आंसर आ गया एट इंटू एट सिक्सटी फोर और sixty four into ten, answer six forty soaps बनेंगे। चेक करिए आंसर, सिक्स फोर्टी सोप्स बन रहे हैं।
हाँ सिक्स फोर्टी बन
ओके,
सिक्स फोर्टी बन।
यस, तो करेक्ट आंसर इसका 2 ऑप्शन है, 640 सोप्स इसके अंदर बनेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है। अगला क्वेश्चन मैं करा रहा हूं आपको पेपर नंबर 2005 का क्वेश्चन नंबर 74। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 74, क्वेश्चन नंबर 74 डिस्कस करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 74 क्या है। A man borrows rupees 600 from his friend, मतलब दो लोग हैं, एक फ्रेंड ए है एक बी है। बी जो है इससे 600 रुपये लेता है उधार, बोरो लेता है, बोरो यानी उधार। 600 rupees from his friend, he agrees it to pay back after 8 month together with simple interest 8% per annum. और ये कहता है कि मैं तुम्हें इसे 8 महीने के बाद लौटाऊंगा। कितने महीने के बाद?
आठ।
8 महीने के बाद। ये जो है ये इसको कह रहा है कि मैं तुम्हें कितने मंथ के बाद लौटाऊंगा?
एट
8 मंथ के बाद लौटाऊंगा। और किस इंटरेस्ट से लौटाऊंगा मैं तुमको? 8% पर एनम। मतलब जो बच्चों रेट है, रेट है कितना? 8%
पर एनम।
पर एनम। समझ रहे हैं आप? 8% पर एनम के रेट से, मतलब कि साल का कितना पैसा देगा? 8%। साल के उसको कितना अमाउंट, किस रेट से अमाउंट देगा? 8% के रेट से, ठीक है ना। अब आप प्रॉब्लम में क्या होगी यार, इसने तो 8 मंथ लिए, इसने 8 साल नहीं लिए हैं। दिक्कत ये है इसने कितने मंथ लिए हैं? 8 मंथ। और जो हमारा फॉर्मूला होता है इंटरेस्ट का वो होता है principal into rate into time upon 100, जिसमें टाइम हमारा किस में होना चाहिए? ईयर में। किस में होना चाहिए? तो यहाँ पे एक तरकीब लगेगी। क्या तरकीब लगेगी? देखिए आप जानते हैं कि 12 मंथ का कितना ईयर होता है? 1 ईयर। बोलिए होता है कि नहीं होता है? 12 मंथ के कितने ईयर होते हैं? 1 ईयर। तो मैं बोलूँगा 1 मंथ का कितना ईयर होगा? तो थोड़ा सा दिमाग लगाइए, मैंने क्या बोला था, जब अनेक से एक के लिए निकालते हैं तो ये अपॉन में कर दो, तो कितना हो गया? 1 अपॉन 12 ईयर। हुआ कि नहीं हुआ? तो 8 मंथ का कितना होगा?
एट अपॉन ट्वेल्व।
बिल्कुल सही, 8 मंथ का होगा 8 अपॉन 12 ईयर। क्लियर?
हाँ।
अब आइए इंटरेस्ट निकालते हैं। Interest equal to principal into rate into time upon 100।
Principal into rate into time upon hundred.
तो प्रिंसिपल इसको कितना रुपए दिया था? 600 रुपये, 600।
Principal six hundred, rate eight upon twelve, time हाँ eight, eight upon twelve,
Rate कितनी है? 8। रेट, रेट है 8, रेट कितनी है? 8 है। और टाइम कितना है? 8 upon eight upon twelve. Okay, और नीचे कितना आएगा?
hundred.
100। क्लियर हो गया?
हाँ इंटू में क्यों आएगा?
क्लियर हो गया भाई? Principal into rate into time upon 100 है ना भाई।
नीचे वाला, नीचे वाला, नीचे वाला।
8 अपॉन 12 था तो अपॉन तो नीचे ही जाएगा ना, अपॉन कहाँ जाएगा? ऊपर थोड़ा ना आ जाएगा।
पहले तो वो, हाँ ब्रैकेट लगा।
चलिए ठीक है, अब देखिए काटा कूटी करते हैं, दो जीरो से दो जीरो क्या हो गए, कैंसिल। चलिए एट फोर से काटते हैं, बोलिए फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और फोर टू ज़ा एट, क्लियर है।
फोर थ्री ट्वेल्व फोर टू जा एट
और थ्री से कितने बार जाएगा, सिक्स, टू बार, थ्री टू जा सिक्स, क्लियर हुआ, क्लियर हो गया।
थ्री टू
तो चलिए तो कितना बचा, टू टू ज़ा फोर और फोर एट ज़ा थर्टी टू, मतलब जो इंटरेस्ट बना वो कितने रुपीज़ बना, थर्टी टू रुपीज़।
हाँ thirty two four two four eight
कितने रुपीज़ इंटरेस्ट बना।
thirty two.
अब अमाउंट कितना पे करेगा, तो आपको मैंने बताया था अमाउंट इज इक्वल्स टू होता है प्रिंसिपल जितना पैसा था और प्लस जितना इंटरेस्ट लगा प्रिंसिपल पर। तो भैया टोटल छः सौ रुपये उसने दिए थे, वो तो लौटाने पड़ेंगे।
नहीं इतने पर ही है क्वेश्चन इतने पर ही तो है।
हाँ वेट करिए, देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। इंटरेस्ट बोल रहा है कि अमाउंट बोल रहा है। देखिए question number, okay what amount, हाँ अमाउंट बोल रहा है भाई, ध्यान से रखिएगा, इंटरेस्ट नहीं बोला, क्वेश्चन ने अमाउंट मांगा है।
Amount amount amount
तो जितना पैसा दिया था 600 तो लौटाएगा ही, और साथ में उसका थर्टी टू रुपीज़ ब्याज लगेगा यानी इंटरेस्ट लगेगा।
six thirty two.
तो आंसर कितने rupees, six thirty two rupees उसको टोटल लौटाने पड़ेंगे।
Seventy
डन, कोई दिक्कत तो नहीं है ना।
नहीं।
चलिए तो ये हो गया answer six thirty two rupees. Done. Next question की ओर आएंगे। चलिए गाइज नेक्स्ट आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 78 पे, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 78 क्या कह रहा है। देखते हैं 2005 एग्जामिनेशन का question number. At the start of a journey the meter of a car reads 678.3 kilometre. ठीक है, मतलब कि कोई जर्नी स्टार्ट हुई थी तो वो जो गाड़ी होती है, गाड़ी के मीटर में लिखा हुआ था कितना, यहाँ पे इस पे लिखा हुआ था 678.3 किलोमीटर, 678.3 किलोमीटर ये लिखा था। Okay, at the end of the journey the meter reads 913.5। अब जब जर्नी आप ख़त्म करके अपने जहाँ जाना था आपको वहाँ पहुँचे, तो जो मीटर में लिखा हुआ था कितना चला था, लिखा था 913.5 किलोमीटर। आपको कह रहा है कि what was the distance covered by during the journey. सीधे सीधा माइनस करना है, इसमें कुछ है ही नहीं, इतना इजी क्वेश्चन। सो 913.5 माइनस, बड़ी वाली रीडिंग ये थी, छोटी वाली रीडिंग माइनस करिए 678.3, 5 में से 3 गए 2, ये 13 बन जाएगा, 13 में से 8 गए 5, यहाँ पे पॉइंट आएगा, ये 11 है। ओके, तो 11 कितना बन जाएगा यहाँ पे, 10 बन जाएगा। ओके, 10 में 7 गए 3 और ये बन जाएगा 8, 8 में से 6 गए 2, 235.2 किलोमीटर। तो करेक्ट आंसर इज 235.2 किलोमीटर। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। चलिए चलिए गाइस देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 2005 का क्वेश्चन नंबर 73 जो कि डाउट है। क्वेश्चन नंबर 73 क्या कह रहा है, 80% ऑफ 250 40 is more than 30% of 400। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, हाँ 35% ऑफ 400।
Thirty five thirty five.
तो हमें यहाँ पर दो क्वांटिटी कंपेयर करके बतानी है कि कितना ज़्यादा है। तो सबसे पहली जो क्वांटिटी है वो है 80% ऑफ 240 और दूसरी क्वांटिटी जो है हमारे पास वो है 35% ऑफ 400, तो कैसे कैलकुलेट करेंगे? देखिए 80% ऑफ 240 यानी 80 into one upon hundred multiply by कितना 240, तो 0 से एक ज़ीरो क्या हो गया कैंसिल, ये 0 से ये 0 भी कैंसिल हो गया।
Eighty into one upon into two forty.
कुल मिला के आपके पास में बचा 24 इंटू एट, इसको मैं सॉल्व कर लूँ, एट फोर जा थर्टी टू, थ्री आ गई, एट टू जा सिक्सटीन प्लस थ्री नाइनटीन। तो सबसे पहली चीज़ तो ये हो गई है। अब दूसरी जो क्वांटिटी है वो हम देखते हैं यहाँ पे, देखिए 35% ऑफ 400 यानी कि 35 अपॉन 100 और मल्टीप्लाई बाई 400, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल हो गया, 35 इंटू फोर होता है 140, क्योंकि 35 का डबल 70 होता है, उसका डबल 40, तो हो गया। अब कह रहा है कि ये जो क्वांटिटी है इससे कितनी ज़्यादा है, कह रहा है कि 80 इसका जो है how much more than this, तो मोर निकालना है तो भैया सीधे माइनस कर दो, तो 192 माइनस 140, 2 5, आंसर कितना हो गया 52 मोर है, मतलब फर्स्ट क्वांटिटी जो है सेकंड से कितनी है 52 ज़्यादा है। डन, ओके, तो टिक कर लीजिए इसमें 52 is the correct answer, option number A correct है इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज 74। ओके चलिए आइए 74 क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 74 क्या है पहले तो देखेंगे, क्वेश्चन लिखेंगे हम लोग। 74 पेज क्वेश्चन नंबर 2 पेपर 2005 का 74। The simple interest on rupees 300 at a rate of 6% annum two raise to one by two year will be. भाई सब चीज़ दिया हुआ है आपको, प्रिंसिपल कितना दिया गया है आपको, आपको प्रिंसिपल दिया गया है 300 रुपीज़, आपको रेट कितना दिया गया है, आपको रेट दिया गया है 6% पर एनम, और आपको टाइम कितना दिया गया है, टाइम दिया गया है two raise to one by two, यानी time is equal to two S to one by two, जिसको आप लिख सकते हैं फाइव बाई टू।
Five by two.
अब आपको याद रहे इसमें अमाउंट नहीं निकालना है, आपको केवल इंटरेस्ट पूछा गया है, और इंटरेस्ट इक्वल टू होता है principal into rate into time upon 100। तो चलिए वैल्यू पुट करता हूँ मैं पी आर टी की, P की वैल्यू है 300 into six into time की वैल्यू फाइव अपॉन टू और डिवाइड बाई यहाँ पे कितना आएगा 100।
Three hundred into six into five upon में हंड्रेड इंटू टू
ठीक है, चलिए काटा कुटी कर डालिए। देखिए यहाँ से दो ज़ीरो कैंसिल हो गया है, 2 से 3 बार कैंसिल हो गया, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव रुपीज़।
फोर्टी फाइव है।
तो जो आपका अमाउंट ये बनेगा, इंटरेस्ट बनेगा, वो 45 रुपीज़ बनेगा।
सही
डन।
सही।
चलिए चलिए गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 78, 76 है ये, सॉरी क्वेश्चन नंबर 76 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 76 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है the product of the two number is 8192, if one of the number is twice times of the second number then the smaller number is. देखिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, कह रहा है कि दो नंबर है उनका जो प्रोडक्ट है वो है 8192। तो पहला नंबर x मान लिया और दूसरा नंबर y मान लिया जो हमें पता नहीं है, and the product is 8192। अब दूसरी लाइन इसकी बहुत गंभीर कही गई है, कह रहा है if one of the number is 2 times of the second, अगर एक नंबर जो है वो सेकेंड का 2 टाइम्स है, मतलब जो फर्स्ट x कोई नंबर है x is equal to 2 times of y, 2 times of y, मतलब या तो ऐसा मान लो या y को आप 2x मान लो, है ना, दो चीज़ें हो सकती हैं, मतलब एक कोई दूसरे का दो गुना है।
Two into one.
तो हम क्या करते हैं, y को मान लेते हैं इसका दो गुना, 2 टाइम्स। सो पहला नंबर तो x ही है, दूसरा नंबर क्या मान लिया मैंने, 2x। तो जाहिर सी बात है बड़ा कौन सा होगा भाई, 2x ही तो बड़ा होगा, इक्वल टू कितना, 8192। अब थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी है अगर आपको आता है, x इंटू टू एक्स कितना होगा बोलिए,
Two x square
two x square equals to eight one nine two. So x square equal to कितना हो गया, 8192 अपॉन 2।
upon two.
चलिए 2 से काटिए, टू फोर ज़ा एट, ओके, यहाँ पे 2, नहीं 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 बिल्कुल नहीं, यहाँ पे 0 आएगा एक, ओके, इसके बाद 9 आएगा, टू नाइन जा एटीन और टू वन जा टू, तो आ गया आपके पास में कितना, 4091।
Two four जा एट, टू नाइन जा एटीन,
एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना आ चुका है, 4091। अब आपके पास x इक्वल्स टू आएगा अंडर रूट 4091, ठीक है ना, क्लियर है, अंडर रूट 4091। तो अब आपको इसका अंडर रूट निकालना है, ठीक है ना। तो अब थोड़ी सी आपको ट्रिक लगेगी यहाँ पे कि 4091 जो है वो किसका ऑप्शन से नहीं दिखेगा, क्योंकि अभी जो ऑप्शन आएगा वो जस्ट उसका डबल, डबल आएगा। क्या आएगा उसका, डबल। हम्म, चलिए तो देखिए कैसे करेंगे, एक बार चेक कर लूँ कुछ गलती तो नहीं हुई है। 8192 है, 8192 को मैंने हाफ कर दिया तो इस तरीके से हाफ होगा। एक बार फिर से आप लोग देख लीजिए, 8192 डिवाइड बाई 2, तो सबसे पहले टू फोर जा एट हो जाएगा, यहाँ पे 1 बचेगा तो हम लोग को 0 लगाना पड़ेगा, तो टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, वन के बाद फिर यहाँ पे 9 आएगा, फिर टू नाइन जा एटीन हो जाएगा और यहाँ पे 1 बचेगा, 12 बचेगा, तो
फोर जीरो नाइन सिक्स
यहाँ पे 6 आएगा, यहाँ पे आया 4096, कितना हो गया 4096।
nine
अब देखिए हमको इसका रूट निकालना है, तो कैसे इतनी बड़ी संख्या का आप रूट कैसे निकालोगे, इसका रूट कैसे निकाल पाएंगे।
sixty four, sixty four
तो आपने कहा इसका रूट 64 होगा, तो मैं चेक कर लेता हूँ कि 64 इंटू सिक्सटी फोर कितना होता है। फोर फोर जा सिक्सटीन, ठीक है ना, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर और twenty four plus one twenty five, फिर सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, कैरी आ गई टू, ओके, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर और ये हो गया थर्टी एट, क्लियर है।
twenty four
सिक्स पाँच चार नौ, ओके, और आठ और दो दस और तीन एक चार, फोर जीरो नाइन सिक्स, बिल्कुल सही, यहाँ पर वैल्यू आ गई सिक्सटी फोर। बट क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा था? क्वेश्चन में आपसे पूछा था देन द स्मॉलर नंबर, बिल्कुल सही। तो स्मॉलर नंबर क्या है? एक्स ही तो होगा स्मॉलर नंबर, तो answer x equal to sixty four. But यदि इस क्वेश्चन में बोल देता कि बिगर नंबर, तो बिगर नंबर आपको क्या करना पड़ता?
Into two
टू एक्स करना पड़ता। फिर आंसर होता आपके पास कितना? टू इंटू सिक्सटी फोर, यानी कि वन ट्वेंटी एट।
one twenty
तो यदि स्मॉलर नंबर पूछा है तो बल्ले बल्ले आपको सीधे वही आंसर देना जो आपको मिल रहा है।
हाँ अगला से एट्टी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टी।
एट्टी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं गाइज, क्वेश्चन नंबर 80 2005 के एग्जामिनेशन का। देखिए कह रहा है the number of 15 centimetre square tile, ये आपके पास कुछ टाइल हैं, ये 15 सेंटीमीटर के टाइल हैं, ओके, मतलब इनकी जो लेंथ है वो भी 15 सेंटीमीटर है और इनकी जो ब्रेड्थ है वो भी कितने सेंटीमीटर है? 15 सेंटीमीटर। तो 15 सेंटीमीटर के कुछ टाइल हैं, ओके। अब मैं यदि एक 15 सेंटीमीटर के टाइल का एरिया निकालूं, क्या निकालूं? एरिया, तो 15 इंटू फिफ्टीन लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो आंसर कितना आएगा? 225 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि कितने टाइल्स रिक्वायर होंगे, एक फ्लोर है बड़ी सी, एक फ्लोर है बड़ी सी, ये देखिए इस फ्लोर में क्या लगाने हैं? टाइल लगाने हैं। इस फ्लोर में टाइल लगाने हैं। ये देखो तो ये छोटे छोटे टाइल लगे हुए हैं, ये पहला टाइल, ये दूसरा टाइल, ये तीसरा टाइल, कौन सा वाला टाइल है? ये अपना वाला टाइल लगे हुए हैं। कह रहा कितने टाइल लगेंगे इस फ्लोर को बनाने में। इस फ्लोर का जो साइज है, लेंथ और ब्रेड्थ इसकी है 3.6 इंटू फोर पॉइंट फाइव, मतलब इसकी जो लेंथ है वो 3.6 मीटर है, याद रखना भाई साहब, नहीं तो गलती ना कर देना। 3.6 मीटर और 4.5 मीटर। तो सबसे पहले मुझे इसका एरिया निकालना पड़ेगा बड़ी वाली टाइल का, क्योंकि जो टाइल्स सेट होंगे वो एरिया में होंगे। So area equals to 3.6 metre into 4.5 metre. तो मीटर को सेंटीमीटर बदलो क्योंकि ये वाला मामला सेंटीमीटर में है। तो 3.6 एक मीटर में कितने सेंटीमीटर? 100 सेंटीमीटर।
सेवन
4.5, 4.5 मतलब 4.5 इंटू 100 सेंटीमीटर। नीचे देखिए डेसिमल को मैं ब्रेक करता हूं तो ये भी 10, ये भी 10, तो 10 10 से क्या हो गया? 100, एक 100 कैंसिल, तो कितना आ गया? 36 इंटू फोर्टी फाइव इंटू एक हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आ गया बड़े टाइल का एरिया। तो total number of tile equals to कितना हो जाएगा? बड़ा वाला area A big upon A small. तो बड़ा वाला एरिया कितना निकला? ये निकला है thirty six into forty five into hundred. छोटा वाला एरिया क्या था? फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन, लिख देता हूँ फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन। चलिए कैंसिल करता हूँ, फिफ्टीन से कितने बार? तीन बार, ओके, फिर मैं फाइव से काटता हूँ, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फाइव ट्वेंटी ज़ा हंड्रेड, फिर थ्री से थ्री क्या हो गया, कैंसिल। लियो भाई साहब आ चुका है thirty six into twenty, answer कितने होंगे, सेवन ट्वेंटी टाइल्स लगेंगे। कितने टाइल्स लगेंगे, सेवन ट्वेंटी। तो ऐसे करते करते इस कमरे में टोटल सेवन ट्वेंटी टाइल्स लगेंगे। बोलिए डन बच्चों, कोई दिक्कत तो नहीं ना? ओके गाइज, सो ये हमारे आई थिंक डाउट कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पे हमने जितने डाउट आए थे अभी आज आपकी क्लास में उतने कंप्लीट कर लिए हैं। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone.